हलो फ्रेंड्स मैं हूं मितलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूं उदित फार्मेसी के यूट्यूब चैनल पे आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यदि आप डी फार्मा इंटरेंस एक्जाम 2023 की तैयारी कर रहे हैं तो आपको केमेस्ट्री किलेबस में क्या क्या पढ़ना है कैसे पढ़ना है कितने कोईशन आते हैं कितना टोटल मार्क्स का क्यमेस्ट्री में कोईशन आता है कितना आप स्कोर करेंगे टोटल जो कि आपको एक सेफ स्कोर माना जाता है complete information देने वाला हूं आप वीडियो में लाश्ट तक बने रही ह ठीक है सलिए सबसे पहले मैं आपको पता दूँ कि केमस्ट्री में आपके exam में क्योशन कितने आते हैं तो आपको पता होगा UP में जो D Pharma entrance exam होता है ऊसमें दो ग्रूपस होते हैं एक होता है ग्रूप E1 दूसरा होता है ग्रूप E2 तो E1 में वो बच्चे आते हैं जिनका त प्रीन सब्जेक्ट होता है physics chemistry mathς तो physics chemistry biology physics chemistry math तो physics से जो question आते है वो 25 question आते है chemistry से 25 fashion आते है biology से 50 question आते है जबकि e2 group आले बचे फिजिक्स से 50 chemistry से 25 लेकिन math से 50 question आते है ठीक है? इस तरीके से आते है तो आपको जो chemistry में total question कितना है? 25 और पूरे एक्जाम में जो total question हुआ कितना हुआ 100 हुआ और एक question 4 marks का होता है तो total marks कितना हो गया 400 marks का हो गया और negative marking होती है तो आपका selection हो कितने number पे जाएगा यदि 400 marks का है तो 400 marks में आपको यदि 230, 240 plus score कर लेते हैं तो आपका selection confirm है ठीक है government या फिर government college में आपको एक seat d parma की मिल जाएगी ठीक है तो चलिए आपको chemistry कैसे पढ़ना है देखे chemistry को आप ज़्यादा serious ना ले मेरे ख्याल से ज़्यादा serious आप biology subject को ले कम मेहनत में ज़्यादा output मिलेगा कम मेहनत में ज़्यादा output मतलब 50 question है पचास में से आपका target होना चाहिए कि 40 plus question हम किसे सही कर लें biology से कैसे सही कर लेंगे वो भी बताऊंगा ठीक है लेकिन chemistry में आपको कम से कम 10 question सही करना है 240 marks आ गया 210 यह 220 पर government college मिल जाते है ठीक है तो इस तरीके से आपको हो जाएगा तो आपको मैं chemistry में chapter बता देता हूं आप अच्छे से पढ़ लेजिए और कहां से पढ़ना है वो भी बताऊंगा ठीक है best content कहां मिलेगा परमानुस संरचना पहला chapter दूसरा chapter रशाइनिक बंध यह रेडियो एक्टिविता तीसरा chapter रेडॉक्स अभी क्रियां तथा इलेक्ट्रोड विभव जिसको हम लोग रेडॉक्स रियाक्शन एंड इलेक्ट्रोड potential कहते हैं फिर गैसी अवस्था जिसको gaseous state कहते हैं फिर हमारा बात करें रशाइनिक साम्य chemical equilibrium कहते हैं फिर विलियन तथा वितरन नियम जिसको हम लोग merger and distribution rules कहते हैं merger and distribution rules कहते हैं सॉरी अधिसोसन कोलाइडी अवस्था तथा उत्परेरन जिसको हम लोग adsorption colloidal phase and catalysis कहते हैं फिर ionic samia ionic equilibrium कहते हैं उसके बाद बात करें हम लोग उस्मा गतिकी एवं उस्मा रशायन जिसको हम लोग thermodynamics and thermo chemistry कहते हैं फिर रशायन बल गतिकी जिसको chemical kinetics कहते हैं ठोस अवस्था यानि solid state कहते हैं तत्वों का आवर्ती वर्गी करन यानि periodic classification of elements फिर उसके बाद हम आता है hydrogen तता उसके यौगि hydrogen and its compounds फिर छार धातुमें तता छार यह मिरिदा धातुमें जिसको हम लोग alkali metals and alkaline earth metals फिर यह periodic table के chapter है आठवा ग्रूप three sorry three a and four a samoo के तत्व ठीक है यह सभी periodic table के chapters है तो periodic table आप पढ़ लीजिए पूरे अच्छे से यह भी periodic table में आता है फिर यह भी periodic table में आता है डी block elements को यह मिलोग क्या कहते हैं संक्रमन तत्व या फिर उपसा सही हो जग योगिक यानि transition elements and sub coordination compound metallergy पढ़ना है धातू कर्म पढ़ना है विसलेसिक रशायन पढ़ना है analytical chemistry जिसको कहते हैं फिर समान्य कार्बनिक रशायन यानि general organic chemistry क्या general organic chemistry फिर aliphatic hydrocarbon जिसको हम लोग aliphatic hydrocarbon कहेंगे ठीक है फिर alkaline halide alcohol तथा इथर यह पढ़ना है अलकाइल हलाइड alcohol इथर फिर aldehyde ketones carbonic acid and their derivatives ठीक है उसके बाद बात करें aliphatic amine aliphatic amine हो गया फिर हो जैव अनू तथा बहुलक biomolecules and polymers फिर aromatic यॉगिक जिसको parometric compounds कहते हैं इस तरीके से हमारा सारा चेप्टर खतम हो गया आप तैयारे आप कहां से करेंगे कैसे करेंगे देखे यदि आप डी फार्मा इंटरेंस एक 2023 को फोकस में लिए हुए हैं तो आपके लिए एक best opportunity है कि हम लोगों ने एक batch new new launch करा है अभी उसमें कुछ दिन पहले यह classes start हुई हैं वहाँ पे classes free of cost as a demo lecture भी available है आखिर क्या features है मैं पहले वो बता देता हूं तो डी फार्मा 2023 के इंटरेंस exam के point of view से recorded video lectures आपको वहाँ पे अवेलेबल कराए जाएगे देखिए आपके एक्जाम में चार सब्जेक्ट है physics, chemistry, math, biology ठीक है तो physics, chemistry, math के क्या होंग प्लस जो उस chapter से mcq बनते हैं उसका एक अलग से video lecture बनेगा प्लस e-book pdf notes भी मिलेगा किसका किसका चारो सब्जेक्ट का physics, math, biology प्लस topic wise टेस्ट में करवाऊंगा प्लस model paper practice करवाऊंगा previous year paper का भी practice करवाऊंगा proper time management सिखाऊंगा मतलब complete package आपको दे दूँगा क्या आपको त मतलब स्टार्ट होने में तो यदि आप जॉइन होना चाहते हैं तो हमारे साथ जूड सकते हैं डी फार्मा इंटरेंस exam के बैच में आपको क्या क्या करना होगा सबसे पहले play store app पे जाईए उदित फार्मेसी online classes app सर्च किजिए उदित फार्मेसी डैनीस्त्री के से हमारा logo आएगा आप यहां install option आएगा install कर लिजे फिर उसके बाद अपना mobile number डालिए OTP डालिए उसके बाद अपना नाम डालिए email ID डालिए login कर लिजे उसके बाद आप store वाले section में आईए store वाले section में जब आप आएंगे तो आपको एक course दिख जाएगा उदित फार्मेस डी फार् 99 रुपीज रखा है काफी minimum price में आप बहतर तयारी कर सकते हैं और अब भी से ले करके जब तक exam ने हो जाता है तब तक आपको free of cost इस batch में पढ़ाया जाएगा ठीक है तो चलिए कोई बात नहीं हम लोग इस तरीके से तयारी करेंगे आपको एक दम बिल्कुल पहुंचाए करेंगे आपके मंजिल तक बस आपको जो करने बोल रहा हूं वह कर लिजे आपको क्या करना है यदि आप रियली में सेलेक्षन चाहते हैं तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि जो ये channel है वो उदित फार्मेसी है यहाँ पर हम लोग डी फार्मा के first year second year GPAT exit इस तरीके स चीज़ के बारे में बात करते हैं लेकिन जो हमारा एकेडमिक चैनल है उदित अकेडमी नाम से क्या है उदित अकेडमी आप सर्च किजिएगा यूट्यूब पर उदित अकेडमी देन आ जाएगा आप इसको सब्सक्राइब कर लिजे यदि आप इंटरंस एक्जाम के तैर चैनल को जरूर जॉइन कर लिजे क्योंकि यदि आपको इसकただ प्डि अप्रीडियि के टेली क्र अचाहता थाके तीसरा काम है यदि आप रियली में जॉइन करना चाहते हमारे एप को उधित फार्मेसी एप को इंस्टॉल कर लिजे ठीक है इंस्टॉल करके फ्री लेक्चर से विलेबल आ वहाँ पे सायटोलोजी कमप्लेट लेक्चर अवेलेबल साइटोलोजी आप देख लीजिए अगर अच्छा लगता है तो मैं साथ जॉइन हो जाएए ठीक है चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट इन्फॉर्बेटी वीडियो में तब तक के लिए ओके बाइ